नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News. मैं हूं निधि आपके साथ और स्वागत आपका MP News के खास कार्यक्रम News Room में, जहां सबसे पहले किसान सम्मेलनों को लेकर हम बात करने वाले हैं और उसमें भी पहले हम बात करेंगे इंदौर शहर की। भारतीय जनता पार्टी आज यानी बुधवार को द-, इंदौर के दशहरा मैदान पर किसान सम्मेलन का आयोजन कर रही है, जिसमें अलग-अलग जगहों से यानी आसपास के क्षेत्रों से भी ट्रैक्टर्स और बैलगाड़ियों में किसान इंदौर पहुंच रहे हैं। दोपहर में होने वाले इस सम्मेलन में किसानों के खाने पीने के लिए भी आयोजन स्थल पर भाजपा ने व्यवस्थाएं की है। साथ ही कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए सैनिटाइजर की व्यवस्था की जाने की बात कही गई है। कृषि सुधार विधेयक बिल के विरोध में देश भर में जारी किसान आंदोलन के बीच भाजपा इंदौर में समर्थन में किसान नए, नए कृषि कानून आए हैं, उनके समर्थन में ये संभाग स्तरीय सम्मेलन कर रही है। इसकी जिम्मेदारी खंडवा सांसद नंदकुमार सिंह चौहान, विधायक रमेश मेंदोला और प्रदेश मंत्री कविता पाटीदार को सौंपी गई है। मुख्य वक्ता के रूप में राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय रहेंगे, तो प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा भी आयोजन में शामिल होने पहुंच रहे हैं और वे भी यहां किसानों को संबोधित करने जा रहे हैं। वहीं अन्य जगहों की भी अगर हम बात करें तो gwalior में भी एक ऐसा ही बड़ा किसान सम्मेलन होने जा रहा है। gwalior में आयोजित होने वाले किसान सम्मेलन में शामिल होने के लिए केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया आज gwalior पहुंच रहे हैं। ये आयोजन भी दोपहर को होने वाला है। फूलबाग मैदान में आयोजित किसान सम्मेलन में और भी कई वरिष्ठ नेता भारतीय जनता पार्टी की ओर से शामिल होने वाले हैं। तो अलग-अलग जगहों पर बड़े पैमाने पर विशाल किसान सम्मेलन आयोजित किए जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी इन सम्मेलनों के साथ ही किसानों को जागरूक करने के प्रयास कर रही है। कृषि कानूनों के फायदे बताने के लिए BJP किसान सम्मेलन आयोजित कर रही है, तो दूसरी तरफ किसानों के समर्थन में पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath और दिग्विजय सिंह सहित सभी कांग्रेसी नेता उपवास रखेंगे। जी हां, नए कृषि कानून के खिलाफ दिल्ली में जारी किसान आंदोलन का प्रदेश कांग्रेस ने भी समर्थन करते हुए सड़क पर उतरने का ऐलान कर दिया है। कांग्रेस नेता प्रदेश मुख्यालय से लेकर ब्लॉक स्तर तक किसानों के समर्थन में उपवास रखेंगे। पूर्व मंत्री JituPatwari और पीसी शर्मा ने इसे लेकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की और इसे लेकर जानकारी साझा की। उन्होंने आरोप लगाया कि BJP सरकार किसान विरोधी है। किसान आंदोलन के समर्थन में अब कांग्रेस भी सड़कों पर उतरेगी। JituPatwari ने आरोप लगाया कि आज BJP के मंत्री किसानों के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी कर रहे हैं। किसानों को टुकड़े-टुकड़े गैंग के साथ चीन पाकिस्तान के साथ भी कनेक्शन बता रहे हैं, जो कि ठीक नहीं है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath ने आरोप लगाया है कि किसानों की आय दोगुनी करने का वादा करने वाले आज किसानों को पूरी तरह से बर्बाद करने पर आमादा है। कृषि कानूनों का BJP खुलकर समर्थन कर रही है, लेकिन भाजपा किसान विरोधी है। हमारी सरकार द्वारा शुरू की गई किसान कर्ज माफी योजना को बंद कर शिवराज सरकार का ये कदम किसान विरोधी कदम है।
तो कांग्रेस पूरी तरह से किसानों के समर्थन में नजर आ रही है और केंद्र की, केंद्र सरकार की ओर से जो नया कृषि कानून लाया गया है उसके विरोध में नजर आ रही है। भाजपा एक तरफ समर्थन में आयोजन, सम, जो सम्मेलन है, आयोजन है, उनके आयोजन कर रही है, लेकिन यहाँ पर हम साफ तौर पर देख सकते हैं कि कांग्रेस पुरजोर विरोध करती नजर आ रही है। BJP और कांग्रेस किसान आंदोलनों के माध्यम से अपनी अपनी आपत्तियां भी दर्ज करा रही है। हालांकि कुल मिलाकर अगर देखें तो BJP और कांग्रेस यहाँ पर आमने सामने नजर आ रही है। अब किसान किसके पक्ष में जाते हैं ये देखना भी काफी दिलचस्प होगा। बढ़ेंगे अगली अपडेट की तरफ। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने स्मार्ट सिटी के तहत हो रहे उज्जैन के महाकाल मंदिर परिसर के विकास कार्य को लेकर एक बड़ा फैसला सुनाया है। वे बोले कि अब ये परिसर स्मार्ट सिटी नहीं बनाएगी, उज्जैन और मालवा के नागरिक इसे मिलकर बनाएंगे। सीएम ने यह भी कहा कि मैंने आदेश दे दिए हैं कि काम को तुरंत रोक दिया जाए। महाकाल का परिसर हम खुद आकर देखेंगे और उसके बाद आगे के काम तय किए जाएंगे। मुख्यमंत्री मंगलवार को यहां कृषि कानून के जन जागरण के लिए भाजपा द्वारा आयोजित संभागीय किसान सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। बाद में उन्होंने मीडिया के समक्ष ये भी स्पष्ट किया कि स्मार्ट सिटी योजना के तहत महाकाल मंदिर का जो परिसर बन रहा है उसको उज्जैन के जिम्मेदार नागरिक एक बार मिलकर देखेंगे, उसके बाद ही उसे अंतिम रूप दिया जाएगा। तो फिलहाल काम को रोक दिया गया है, जिस तरह से सीएम ने निर्देश दिए हैं। अगली अपडेट, पर्यटन स्थल हनुवंतिया में मंगलवार से पांचवें जल महोत्सव का आगाज हो चुका है। इसके शुभारंभ के अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वीडियो संदेश में कहा कि सिंगापुर भ्रमण के दौरान सेंटोसा द्वीप देखकर उनके मन में मध्य प्रदेश में भी टापुओं को पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित करने का विचार आया था, जिसे कि उन्होंने हकीकत में बदलने की कोशिश की है। सीएम ने यह भी कहा कि इंदिरा सागर में भी 50 से अधिक टापू हैं, इन्हें भी विकसित किया जाएगा और एक पर्यटन केंद्र के रूप में इसे नई पहचान भी दी जाएगी। तो जल महोत्सव का आगाज हो चुका है। अगली अपडेट, जबलपुर सहित प्रदेश के सागर और रीवा में 300 करोड़ की लागत से अंडरग्राउंड विद्युत लाइन बिछाने की तैयारी है। इसके लिए पहले चरण में सघन और हरियाली बाहुल्य क्षेत्रों को प्राथमिकता दी जाएगी। अंडरग्राउंड विद्युतीकरण का एक बड़ा फायदा ये होगा कि आंधी तूफान आने पर भी यहाँ बिजली गुल नहीं होगी। खंभे पर फैले तारों के जाल से मुक्ति मिलेगी, वहीं फॉल्ट भी नहीं होगा। खुले तार से होने वाले हादसों से भी निजात मिल सकेगी। वहीं विभाग को बिजली चोरी रोकने से लेकर साल में दो बार होने वाले मेंटेनेंस खर्च बचाने में भी काफी बड़ी राहत मिलेगी। पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी इसे एकीकृत विद्युत विकास योजना यानी आईपीडीएस के तहत कराने जा रही है। जानकारी के अनुसार पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी शहर में तारों का जाल हटाना चाहती है। खासकर घनी आबादी और सकरे मार्गों पर देखें तो तारों के जाल के चलते अक्सर हादसे भी होते रहते हैं। वहीं उनके मेंटेनेंस पर भी अधिक खर्च करना होता है। लेकिन अगर इस प्रस्ताव को मंजूरी मिल जाती है, इस प्रोजेक्ट को मंजूरी मिल जाती है, तो जल्द ही इस पर काम शुरू कर दिया जाएगा।
बात करें अगर मौसम की तो अरब सागर से आने वाली नमी में कमी होते हुए प्रदेश भर में बादल अब छटने लगे हैं। ऐसे में ठंड ने भी जोर पकड़ लिया है। यही कारण है कि भोपाल समेत प्रदेश भर में रात के तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। कुछ इलाकों में तापमान सामान्य से चार डिग्री तक कम हो गया। सागर और ratlam में रात का पारा सामान्य से नीचे चला गया है। हालांकि पचमढ़ी में दिन और रात के तापमान में उछाल दर्ज किया गया। यहाँ रात का तापमान न्यूनतम आठ डिग्री दर्ज किया गया है। सागर में ग्यारह दशमलव दो डिग्री सेल्सियस और ratlam में दस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार अभी एक दो दिन तापमान में और गिरावट दर्ज की जाएगी, उसके बाद तापमान में उतार चढ़ाव बना रहेगा। प्रदेश के कुछ इलाकों में आज भी बारिश की संभावना है। इसमें साउथ विदिशा, सतना, रीवा, सीधी और सिंगरौली का नाम शामिल किया गया है, जहां कहीं-कहीं पर हल्की-हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। और अंत में बात करेंगे कोरोना संक्रमण के आंकड़ों को लेकर, तो मध्य प्रदेश में एक हज़ार तिहत्तर नए संक्रमित पाए गए हैं पिछले चौबीस घंटों में। वहीं तेरह मरीजों की मौत हुई है तो एक हज़ार तीन सौ सैंतालीस स्वस्थ भी हुए हैं। कुल संक्रमितों की संख्या हो चुकी है दो लाख पच्चीस हजार सात सौ नौ। हॉटस्पॉट इंदौर की अपडेट, तीन सौ अंठानवे नए संक्रमित, कुल संक्रमित हो चुके हैं उनपचास हजार नौ सौ सोलह। कल चार मरीजों की मौत हुई तो दो सौ सैंतालीस स्वस्थ भी हुए हैं। कुल मौत का आंकड़ा इंदौर शहर का आठ सौ बाईस तक जा पहुंचा है। राजधानी भोपाल में कुल संक्रमितों की संख्या छत्तीस हजार एक सौ दस से अधिक हो चुकी है। वहीं एक्टिव केसेस अगर देखें तो राजधानी में तीन हजार दो सौ छह एक्टिव केसेस फिलहाल बने हुए हैं। इसी तरह पिछले चौबीस घंटों की कुछ खास जिलों की अपडेट आपको बता दें। gwalior बयालीस, जबलपुर तिरालीस, सागर तेईस, खरगोन पंद्रह, धार में सत्रह नए संक्रमित, रीवा में पच्चीस, होशंगाबाद बारह, बैतूल पाँच, सतना पच्चीस, jhabua में तेरह नए संक्रमित, मंदसौर में पंद्रह और नीमच में चार नए मरीजों में कोरोना की पुष्टि हुई है। तो MP News के News Room से फिलहाल यही अपडेट्स। लगातार और भी खबरें और भी जानकारियां हम आप तक जरूर पहुंचाते रहेंगे। बस आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. धन्यवाद। एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।